Students, our next question in short type question answers, question number 7. How do people go up in multi-storied buildings? बच्चों, हमने पढ़ा कि बड़ी सिटीज़ लाइक दिल्ली, मुंबई, इनमें क्या होती हैं? मल्टी स्टोरेड बिल्डिंग होती है, मतलब एक ही घर में कई सारे घर, ठीक है, कई सारे फ्लोर होते हैं, एक के ऊपर एक के ऊपर एक, और ऐसे करते करते बहुत ऊंची ऊंची बिल्डिंग्स बन जाती हैं। तो ऐसी बिल्डिंग्स में कोई अपने घर के ऊपर कैसे चढ़ता होगा, मतलब अपने घर तक, क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्लोर होते हैं तो कैसे ऊपर जाते होंगे मल्टी स्टोरेड बिल्डिंग में? तो आप सभी को पता है कि we will use a lift, we can use a lift, और स्टेयरकेस से भी हम जाते हैं और एलिवेटर से भी हम जाते हैं, ठीक है। आपने एलिवेटर देखे होंगे, अगर आप मॉल में गए होंगे तो जैसे आप एक स्टेयर पे खड़े होते हैं तो एलिवेटर खुद ही ऊपर उसको पहुंचा देता है, ठीक है, इलेक्ट्रिकल होता है ये। तो एलिवेटर की हेल्प से भी आप एक फ्लोर से दूसरे फ्लोर पे जाते हैं, लिफ्ट की भी हेल्प लेते हैं और सीढ़ियों से भी आप जा सकते हैं। तो आंसर हम लिखते हैं इसका, people go up in multi storied building buildings by using lift, lift, elevator और स्टेयरकेस, सीढ़ियाँ, ठीक है। ओके बच्चों, तो हम लिफ्ट, एलिवेटर और सीढ़ियों की हेल्प से हम मल्टी स्टोरेड बिल्डिंग में ऊपर जाते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, question number 8, how is a house boat different from other houses? आपने देखा कि जब नसीम अपने फ्रेंड्स को डल लेक में घुमाने गया था तो वहाँ पर उन्होंने बहुत सारी हाउस बोट्स देखी थी। अब हाउस बोट्स क्या होती हैं? ऐसे घर जो बोट पर बने होते हैं। तो बोट पे बने होते हैं तो वो तैरेंगे ना, जैसे बोट तैरती है एक जगह से दूसरी जगह पे जाती है पानी में, तो यानी कि ये घर तो मूव करते हैं। क्या आपका घर मूव करता है? नहीं। तो हाउस बोट डिफरेंट क्यों है बच्चों बाकी घरों से? क्योंकि ये क्या करते हैं, फ्लोट करते हैं पानी के ऊपर, है ना, जा सकते एक जगह से दूसरी जगह, लेकिन हमारा घर मूव नहीं कर सकता। तो यही डिफरेंस है। लिखते हैं house boat can, house boat A house boat लिखते हैं यहाँ पर। अ हाउस बोट ये आंसर है। A house boat floats over water, F L O A T S, floats over water. एक हाउस बोट पानी के ऊपर तैरता है। वेयर एज, जबकि अदर हाउसेस, दूसरे घर, अदर हाउसेस आर फिक्स्ड, जबकि दूसरे घर तो फिक्स्ड होते हैं एक ही जगह पर, at a place, fixed at a place, okay. जबकि बाकी घर एक ही जगह पर फिक्स्ड होते हैं और हाउस बोट तो फ्लोट करता है पानी के ऊपर। तो यही डिफरेंस है एक हाउस बोट का बाकी घरों से डिफरेंस। ठीक है बच्चों, तो ये क्वेश्चंस उतारिए अपनी कॉपी में।